उनका हार्टिक इस्तक्बाल करती हो और आपको सत्रंगी सलाव पेश करती हो एक तरफ ये वामपंथी है एक तरफ ये नाजीवादी है चूकि ये जोटते हैं अगर हमें सिक्षा मिली तो हम इनका काला इतिहास जान जाएंगे अरे जिस देश में प्रधानमंत्री जी की डिगरी का पता नहीं है वहाँ पर आप लोगों की पैदाई सब सब्सक्राइट मांगते हैं ये समाजवाद की राजनीती की धरा की खुबसूरती है कि एक बहुचन समाज की बेट यहाँ पर अपनी आवाज को बुलंद करने के लिए खड़ी है इनके बीच में समाजवाद की जड़ों को स्थापित करने के लिए मैं यहाँ खड़ी हूँ मेरी हिम्मत को सराहो मेरे हमराह बनो मैंने एक शम्मा जलाई है इन आंधियों के खिलाफ अपनी बातों को शुरू करने से पहले जो ब्राजील में अमेजन के जंगलों में आग लगी है जिसे लंक्स ओफ लानेट भी कहा जाता है वहाँ पर जिस तरह से अमेरिकी सम्राजवादी ताकते लगी हैं उसे लूटने में हम उसका इस मंच से कड़ी निंदा करते हैं मैं बिर्सा और जैपाल मुंडा की मानस फुत्री और किसान की बेटी वहाँ के किसानों और आदिवासियों के संगहर्शों के साथ खड़ी हूँ पिहार, आसाम और खेरल में जिस तरह से लोग बार्जेती प्राकृतिक आपदा से पीडित हैं उनके इस विपत्ती की घड़ी में मैं मेरी पार्टी और मेरा पूरा संगठन उनके साथ खड़ा है आज आप देख रहे हैं किस तरह से एनिपी के नाम पर, निव एडिकेशन पॉलिसी के नाम पर सिक्षा का बाजारी करन किया जा रहा है स्कूलों को, विद्यालों को, विश्व विद्यालों को यह लोग नीजी हातों में सौप कर हम जैसे वंचितों, अकलियों को, तलितों, पिछ्डों, अगि पिछ्डों को सिक्षा से रोक रहे हैं चुकि यह जोनते हैं, अगर हमें सिक्षा मिली, तो हम इनका काला इतिहास जान जाएंगे, हमारी अज्ञानता ही इनका ज्ञान है, प्राइबटाइजेशन, आरक्षन और समाजिक न्याविरोधी है, अगर डेमोक्रेटिक इंस्टिटूशन का प्राइबटाइजेशन हुआ निजी करन हुआ, तो वहाँ आरक्षन लागू नहीं होगा, बिना सभी वर्गों की भागिदारी के, ना तो ये समाज, ना देश और नईहां की संस्थाएं लोक्तांत्रिक बन पाएंगी, इसलिए आरक्षन पर हमला हमारे लोक्तांत्र पर हमला है, हमारे समविधान पर हम से फातिमा शेख विरांगना फूलन को याद करते हुए संस्थागत हत्या जो पायल तद्वी की की गई उसकी कड़ी निंदा करती हूँ और उन जाती वादी हत्यानी डौक्टरों को चुनोती देती हूँ कि अगर आगे से किसी भी बहुजन समाज की बेटी महिला के इस रत स्वाभिमान और सम्मान को पुचलने की कोशिश खी गई तो हम उसका जवाद विरांगना फूलन के अंदाज में देंगे ये आग से छुपा नहीं है ये हम भी से अचूते नहीं आप ही से अचूते नहीं कि किस तरह से इस बहुरंगी भारत को एक पटिकुलर रंग में एक हिंदुत्व के रंग में एक भगवा रंग में रंगने की कोशिश की जा रही है मौब लिंचिंग की एक नहीं संस्कृती इस क्यांपच में इस पूरे देश में गढ़ी जा रही है हम उसकी कड़ी निंदा करते हैं दूध का पाउडर चाट कर पैदा हुए ये गौरक शक काई के नाव पर मुस्लिमों गलितों की हट्टा करते हैं आप लोग देख रहे हैं कि किस तरह से हमें टारगेट लिया जा रहा है हमें चुन चुन कर मारा जा रहा है जो लोग यह शांति और सौहाट के छिलाथ हैं उनके छिलाथ मेरी पोर्टी और मेरे संगेठन सीनास्तान कर खड़ा हैं किसी भी कीमत पर हम भारत के इस साज विरासत को इस गंगा जमुना के तह्जीब को खतम नहीं होने देंगे इंडिया इस दे लार्जेस डेमोकरसी के ना पर जो लोग सीना चोड़ा करके घूम रहे हैं मेरा उसे सवाल है साथी आपने जो कश्मीर में किया वो किस डेमोकरसी का उताहरन है पारूद के धेर में कश्मीरी आवाम को रखने की इनकी कवायत जारी है हमारे लिए कश्मीर भुगो लेके मांचित्र का एक खंड मस्र नहीं है वहां की कश्मीरी आवाम हमारी है ये लोग नारा लगाते हैं भारत मात कश्मीर से गन्या कुमारी भारत मात एक हमारी इन्हें सिर्फ वहां की महिलाज चाहिए वहां की जमीने चाहिए साथ ही आज कश्मीर है कल आप होंगे कल हम होंगे इस जुल्म के साय में जुबा खोलेगा कौन हम भी चुप रहे तो फिर बोलेगा कौन वंचुतों और अकलियतों को द्वैम दर्जे का नागरिक बनाने की साजिश की जा रही है आप देख रहे हैं किस तरह से सोन भत्र में आदिवासियों का नरसंगार हो जाता है उनमादियों को सब्ता का संरक्षन में रहा है लेजिसलेजर से लेकर जुड़शीर तक एक निकस्स है ये 10 प्रतिशक EWS आरक्षन भी इसी का उधारन है आप हमें बताए मंडल कमीशन 1990 में आता है और इसे लागू होने में तो दशक लग जाते हैं लेकिन EWS रातो रात लागू हो जाता है जिस तरह से इस देश में संतोशीनान की बच्ची भात भात कहते हुए मर जाती है वहां इन अठलखिया लोगों को गरीब करार दे दिया जाता है ये किस तरह की गरीब है साथ ही आप हमें बताईए हम चाहते हैं यहां भारत माता की जै के नारे लगें लेकिन साथ में घर-घर भात पहुँचे इसकी भी चिंता होनी चाहिए समाव तरह के कम्यूनिस्ट प्रोफेसर होने के बावजूद या इस क्यांपस में OBC प्रोफेसर की संख्याद जिरो है अखिर क्या वज़ा है कि नवासी सेक्रेटरी में स्केवल तीन दलित और आदिवासी है वहाँ भी OBC की संख्याद जिरो है क्यूंकि यहां पर तमाव तरह के ध्रोणा चाहर बैठे हैं हम पर एनसेस का नोर्ट पाउट शुटेबल कर ठपा लगाकर हम जैसे एक लग्व्यों का आंग उठा काटने के लिए आप देखते हैं किस तरह हम लोगों ने चाहे वो थर्टीन पॉइंट रोस्टर का मामला रहो हो चाहे वो वाईवा में मांग घटाने का मामला हो हमारे संगर्ष उसके शुरू से रहा है और आगे भी करेंगे वसुदेव कुटिस्पकम की इस धर्टी पर किस तरह से एनासी लगा कर एक समुदार विशेस को टार्गेट किया जा रहा है अरे जिस देश में प्रधान मंत्री जी की डिगरी का पता नहीं है वहां पर आप लोगों की पैदाइश का सटिसिकेट मांगते हैं आपको शरम आनी चाहिए यह सावलकर से लेकर जोशी तक की कैसी परंपरा रही है कि आप एक तरफ भारतिया संस्कृति के नाम पर एंटी रोमियो स्कॉर्ट चलाते हैं और वहीं दूसरी तरफ आप नावालिकों का सोशन करते हैं भारत माता की जैक नारेवा लगाने वाले लोग ना महलाओं की ना बहों की ना बेटियों की किसी की इज़त नहीं करते कुल्दीप सेंगर पूर्व राज्यमंत्री स्वामी छिन्मयानन पूर्व खेंद्री मंत्री निहाल चन किसे एक दो दो मोडल पीश कर रहे हैं भागवत जी पहले आप सोहार्द पूर्व माहौल में इनकी समीक्षा कीजिए आरक संगी समीक्षा बाद में होगी जेंडर जस्टिस के नाव पर वोट बैंक भरने वारे लोगों से मेरा एक सवाद होगा SFI की साथ ही मेरे सवाल का जवाब दे जो महिला रिजर्वेशन पर BJP का स्टैंड है वो CPI और CPM का भी क्यों है क्या आपके फेमिनिजम के नारिवाद के धाचे में क्या आपके इस धाचे में एक दूट बेचने वाली मैलाड होने वाली नहीं आती अगर आपके इस धाचे में अगर ये लोग आते हैं तो आपको कोटा विदिन कोटा से इतने दिकत क्यों है यही सवाद मेरा लहेगा NSUI के साथ ही के साथ JNU Campus में Fund Cut क्यों है Library Fund Cut क्यों है यह Fund राज कब तक रहेगा आप Health Center में जाए पेट में दर्ट, कले में दर्ट, सिर में दर्ट, कान में दर्ट सिर्फ परसिटमॉल ही क्यों है यह Cash को ख़दम कर दिया गया इन सभी सवालों पर मेरे ABVP के साथ ही प्रकाश डालेंगे इसकी मैं उम्मीद करती हूँ इस देश में आरक्ष इस देश के अठ्वेवस्था तबा की जा रही है GDP दिन प्रति दिन लुढ़कती जा रही है यह लोग विकास का हवाला दे रहे हैं जब लोग अच्मिता लूटे जाने वाले द्रिश भूल जाएंगे जब किसान फंदे में जूल जाएंगे जब लागोगर बाटे बह जाएंगे तब आप भी राश्रवाद के नारे धोर आएंगे क्योंकि अगर आप सवाल उठाएंगे तो आप देश द्रोही कहलाएजे आप देखिए जहां पर एक तरफ माइनोरिटी इंस्टिउशन को टार्गेट किया जा रहा है चाहे वो अलिगर यूनिवरसिटी हो चाहे जामिया मिलिया इसलामिया हो चाहे मौलाना अली जोहर यूनिवरसिटी हो वही दूसरी तरफ जे नियू जैसे संस्थान की कल्चर को खतम करने की साजिश की जा रही है यहां के दिवारों को मूख बना दिया गया है इन्हें लहुलुहान कर दिया गया है और जो लोग कहते हैं सो कॉल लेफ्ट यूनिटी कि हम यहां पर आपके लिए लड़ लहें साथ ही आपसे तो इस क्यामपस के खटमल नहीं भागे आप वीजी को क्या भगाईए मैं प्रियंका भारती इस मंच से अतील करती हूँ कि इस राइट लेफ्ट के प्रपंच को समझिए और हमें चुनिए गोदावरी की प्रेसिडेंट रहते हुए जो समय कर सकती थी मैंने किया और अगर आप इस राइट लेफ्ट की खीचा तारं को छोड़ कर इस बार छातर राज़त को चुनते हैं तो हम इस बार इस क्यामपस को सर्वसमावेशी बनाने की इमानदार कोशिश करेंगे कैदी नहीं किरदार हूँ अपना किरदार निभा कर ही जाऊंगी तो क्या हुआ आने वाले संख़श कठिन है तो क्या हुआ विश्व विद्यालियों को बचाना नामुम्किन है तो क्या हुआ वो दो धर्मों को लड़ाएंगे हम अपने आखरी सास तक लोग तंत्र को बचाएंगे और फिर से इसका मंदल के खिलाव हम मंदल को लाएंगे